नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। पूर्व की तरह इस वीडियो की भी शुरुआत करते हैं पीछे पूछे गए प्रश्नों से। पिछले वीडियो में जो प्रश्न पूछा गया था वह प्रश्न है कि निम्न कथनों की सत्यता पर विचार करें। दो स्टेटमेंट हैं। पहला स्टेटमेंट कि शिक्षा की वार्षिक रिपोर्ट प्रतिवर्ष शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है और दूसरा स्टेटमेंट है कि शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत शिक्षा पर सार्वजनिक व्यय का लक्ष्य जीडीपी का 6% है। इन दोनों स्टेटमेंट में दूसरा स्टेटमेंट सही है, मतलब ये कि अगर सही विकल्प का चुनाव करना हो तो ऑप्शन बी सही है, जबकि पहला जो स्टेटमेंट है उसमें शिक्षा की वार्षिक रिपोर्ट शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जारी नहीं की जाती है, बल्कि एक एनजीओ है जिसका नाम है प्रथम, उसके द्वारा प्रतिवर्ष शिक्षा की वार्षिक रिपोर्ट या संक्षेप में जिसे हम कहते हैं ASER, उसे जारी किया जाता है। बढ़ते हैं आज के संपादकीय की ओर। ये रहा आज का संपादकीय जिसका शीर्षक है रेडी फॉर टेक ऑफ। इस संपादकीय को लिया गया है इंडियन एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय बुनियादी ढांचा, ऊर्जा, बंदरगाह, सड़क, विमानपत्तन, रेलवे आदि के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है सरकार द्वारा एयर इंडिया की बिक्री। जी हां, सरकार ने यह फैसला लिया है कि जो एयर इंडिया की बिक्री के लिए निविदा या टेंडर का आमंत्रण किया जाता है तो उसके नियम में बदलाव कर दिया जाए। दूसरे अर्थ में सरकार पिछले दो सालों से एयर इंडिया को बेचने के लिए जो निविदा आमंत्रित करती है और इस निविदा से संबंधित जो नियम थे तो उन नियमों में बदलाव की बात कही है सरकार ने। तो जरा ये देखते हैं कि आखिर नियमों में जो बदलाव हुए हैं उसका स्वरूप क्या है। तो देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि अब जो निविदा का आमंत्रण किया जाएगा उसमें आधार लिया जाएगा उद्यम मूल्य का। आखिर ये उद्यम मूल्य क्या होता है? तो देखिए कि किसी कंपनी का उद्यम मूल्य यह बताता है कि उस कंपनी को खरीदने का मूल्य कितना है। इसमें कंपनी के शेयर के मूल्य सहित कंपनी के ऋण को भी शामिल किया जाता है। मतलब ये जो कंपनी की कुल परिसंपत्ति होती है उसमें कंपनी के शेयरों का मूल्य सहित कंपनी के ऊपर जो ऋण का भार होता है उसे भी उसमें शामिल करते हैं। तो अब इसका अर्थ यहां पर यह है कि जो बीडर है, जो बोलीदाता होंगे एयर इंडिया को खरीदने वाले, तो वो केवल यह नहीं बताएंगे कि वो एयर इंडिया को कितने में खरीदेंगे, बल्कि वह यह भी बताएंगे कि एयर इंडिया पर जो कर्ज का भार है तो वह किस सीमा तक उस कर्ज के भार का वहन कर पाएंगे। पहले क्या नियम था? पहले यह नियम था कि जो एयर इंडिया को खरीदते तो वह बोलीदाता केवल खरीदारी का मूल्य नहीं बताते, बल्कि उनको खरीदारी मूल्य के साथ-साथ निश्चित रूप में तेईस हजार दो सौ छियासी पॉइंट फाइव जीरो या जो करोड़ रुपए हैं, इसके भी कर्ज के भार का वहन उन्हें उठाना पड़ता है। अब देखिए दूसरा नियम क्या है। जो दूसरा नियम है उसके अनुसार जो बोलीदाता है, तो जब निविदा जो आमंत्रण होगा अगर उस बोलीदाता के पक्ष में जाता है, मतलब वह उस निविदा को अगर जीत जाता है जो बिडर है, तो फिर कुल राशि का 15% उसे नगद रूप में सरकार को देना पड़ेगा। वह भी कब? शेयर हस्तांतरण से पूर्व, मतलब सरकार के द्वारा एयर इंडिया के शेयर हस्तांतरण से पूर्व उस बोलीदाता को जो आमंत्रित निविदा को जीत जाता है उसे कुल राशि का 15% नगद रूप में सरकार को देना पड़ेगा। उसके बाद जो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट होते हैं, आखिर ये क्या होता है? तो देखिए, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट एक ट्रांजैक्शन डॉक्यूमेंट होता है जो क्रेता द्वारा, क्रेता का मतलब यहां पर क्या हुआ, खरीदने वाला, तो जो क्रेता द्वारा विक्रेता के साथ शेयर किया जाता है। इससे यह पता चलता है कि कंपनी को खरीदने वाला कितने मूल्य पर कंपनी को खरीद रहा है। तो यह जो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट की जो समयावधि थी उसका भी विस्तार किया गया है। पहले यह 30 अक्टूबर तक था, अब इसे बढ़ाकर 14 दिसंबर किया गया है। अब यहां पर यह महत्वपूर्ण है क्या कि 2018 से सरकार एयर इंडिया को बेचने का प्रयास कर रही है, लेकिन सबसे बड़ी बाधा इस बिक्री के मार्ग में क्या थी? वह थी कि एयर इंडिया पर जो ऋण का भार है वह। तो हमने क्या देखा अभी? हमने यह देखा कि पहले जो ऋण की एक निश्चित सीमा तक खरीदार को वहन करना पड़ता था, अब नए नियम में इसे क्या कर दिया गया है, समाप्त कर दिया गया है। अब जरा अगला दृष्टिकोण देखें। अगला दृष्टिकोण यह है कि कोरोना महामारी के प्रसार से पूर्व एयर इंडिया पर ऋण का भार कितना था? 60,000 करोड़ रुपए। और महामारी के इस अवधि में जो उड्डयन क्षेत्र है, जो एविएशन इंडस्ट्री है, वह बुरे तरीके से प्रभावित हुई है। मतलब ये कि संपूर्ण रूप में उड्डयन क्षेत्र पर जो ऋण का स्तर है, जो ऋण का भार है, उसमें क्या हुई है, बढ़ोतरी हुई है। तो अब जो सरकार एयर इंडिया को फिर नए सिरे से जो बेचना चाह रही है, मतलब ये कि बेचने के लिए जो नए सिरे से निविदा को आमंत्रित करना चाह रही है, उसके मार्ग में चुनौती है। चुनौती क्या है? चुनौती है यह समय जबकि सरकार एयर इंडिया को फिर से बेचने की प्रक्रिया को प्रारंभ कर रही है। क्यों? इसलिए क्योंकि जो महत्वपूर्ण बोलीदाता है, मतलब ये कि एयर इंडिया को खरीदने वाले जो महत्वपूर्ण कंपनी या जो उद्योगपति हैं, उनकी स्थिति खुद दयनीय है।
तो ऐसी स्थिति में नया बोलीदाता वह आएगा और एयर इंडिया को खरीदेगा, यह फिलहाल संभव नहीं लग रहा है। उसके बाद अगर हम एयर ट्रैफिक की स्थिति देखें तो ठीक है, मई की तुलना में अक्टूबर महीने में एयर ट्रैफिक की स्थिति अच्छी है। अगर इसकी तुलना की जाए महामारी पूर्व के एयर ट्रैफिक से, तो अक्टूबर महीने में एयर ट्रैफिक महामारी पूर्व की स्थिति की तुलना में क्या है, वह आधी है। और एक जबरदस्त आशंका है वह किसकी, कोविड नाइन्टीन महामारी के दूसरे लहर की। और अगर यह होता है तो फिर उड्डयन क्षेत्र बुरे तरीके से प्रभावित होगा, उसकी आर्थिक स्थिति और दयनीय होगी और 2021 तक उड्डयन क्षेत्र की आर्थिक स्थिति दयनीय रहेगी। तो हमें 2018 से हम क्या देख रहे हैं यहां पर कि 2018 ईस्वी से एयर इंडिया को बेचने के लिए सरकार प्रयास कर रही है, लेकिन 2018 ईस्वी से लेकर अब तक एक भी बोलीदाता ने एयर इंडिया को खरीदने की इच्छा नहीं जताई है। प्रतिवर्ष एयर इंडिया का घाटा बढ़ता चला जा रहा है। तो यह आगे और ना बढ़े, इसी को देखते हुए सरकार द्वारा बोली या बिड के नए तरीके को लाया गया। तो इस प्रकार इस संपादकीय में हमने यह देखा कि एयर इंडिया को बेचने के लिए जो निविदा को आमंत्रित किया जाता है, तो इस निविदा आमंत्रण से संबंधित जो नियम थे उन नियमों को बदला गया और नए नियम लाए गए। अब हम बढ़ते हैं अपने दूसरे कंटेंट की ओर। देखिए, यह जो कंटेंट आपको स्क्रीन पर दिख रहा है यह आज के हिंदू पेपर में पब्लिश आर्टिकल है, जिसका शीर्षक है the shifting trajectory of India's foreign policy. और इस आर्टिकल के लेखक हैं एम के नारायणन, जो कि फॉर्मर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। और यह आर्टिकल जीएस पेपर टू में शामिल विषय द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और वैश्विक समूह और भारत से संबंधित और अथवा भारत के हितों को प्रभावित करने वाले करार के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। देखिए, हमें यह पता है कि तीसरा भारत अमेरिका टू प्लस टू वार्ता हाल ही में नई दिल्ली में संपन्न हुआ। यह जो टू प्लस टू वार्ता भारत और अमेरिका के बीच में चल रहा है, 2017 ईस्वी में इसकी रूपरेखा तय की गई थी और 2018 में पहली टू प्लस टू वार्ता हुई थी, 2019 में दूसरी और 2020 में तीसरी। और टू प्लस टू वार्ता के अंतर्गत हमें यह पता है कि दोनों देशों के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री वार्ता करते हैं और फिर नए समझौते करते हैं। अब यह जब समझौता संपन्न हुआ या जो वार्ता संपन्न हुई, तो इस वार्ता के संपन्न होने के बाद अमेरिका के रक्षा सचिव ने एक बयान दिया। बयान क्या दिया कि इस सदी में हिंद प्रशांत क्षेत्र में भारत अमेरिका का एक अहम सहयोगी होगा।
अब यहां पर यह है कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में भारत अमेरिका का एक अहम सहयोगी होगा, तो मतलब यहां पर यह है कि टू प्लस टू वार्ता जो है उसमें रणनीतिक केंद्र तो जरूर मौजूद था। आखिर यह रणनीतिक केंद्र था क्या? तो इस टू प्लस टू वार्ता का रणनीतिक केंद्र क्या था? चीन। क्योंकि अमेरिका के विदेश मंत्री ने इस रणनीतिक वार्ता के दौरान और उसके बाद इन्होंने चीन पर चौतरफा बयान दिए। इतना ही नहीं, चीन को लोकतांत्रिक देशों के लिए खतरा भी बताया। और ये जो टू प्लस टू वार्ता संपन्न हुई, अगर उस पर हम गौर करें उसके क्या परिणाम रहे, तो उसके परिणाम जैसा कि हम जानते हैं कि basic exchange and cooperation agreement हुआ। और यह जो एग्रीमेंट वह किससे संबंधित है? वह जियो स्पेशल से संबंधित है, मतलब भू स्थानिक समझौते से संबंधित है, जिसके अंतर्गत भारत को अमेरिका से रक्षा और गुप्त सूचनाएं प्राप्त होंगी। उसके अलावा जो टू प्लस टू वार्ता हाल में संपन्न हुआ उसमें सैन्य सहयोग, संचार सूचना साझा, रक्षा व्यापार, औद्योगिक मुद्दा, इन क्षेत्रों से संबंधित भी समझौते हुए हैं। अब यहां पर यह महत्वपूर्ण है कि basic exchange and cooperation agreement के, के साथ समझौते के बाद अब भारत और अमेरिका के बीच चार महत्वपूर्ण समझौते संपन्न हो चुके हैं। Basic exchange and cooperation agreement यह चौथा एवं अंतिम समझौता था। पूर्व के तीन समझौते देखें कौन-कौन से हुए हैं। General security of military information agreement जो 2002 में संपन्न हुआ, फिर logistic exchange memorandum of agreement यह कब संपन्न हुआ? 2016 ईस्वी में, और communication compatibility and security agreement यह कब संपन्न हुआ? 2018 ईस्वी में। तो इस प्रकार भारत और अमेरिका के बीच में महत्वपूर्ण रूप से जो सैन्य कूटनीति है वह अभी चरम पर मौजूद है, क्योंकि अमेरिका जिन देशों के साथ यह चार समझौते करता है तो फिर अमेरिका उस देश के साथ सैनिक कूटनीति को काफी महत्व देता है। तो मतलब ये कि यह जो चार समझौते हुए हैं यह भारत अमेरिका के मध्य जो है संबंध है उसको व्यापकता प्रदान करता है। अब इस चार समझौते से भारत को लाभ की प्राप्ति हुई है, लेकिन भारत को जिस लाभ की प्राप्ति हुई है क्या उसका मूल्य है? तो देखिए यहां पर यह है कि इस समझौते के बाद भारत यह मानता है और मान भी रहा है अभी भी कि भारत की रणनीतिक स्वायत्तता वह पूरे तरीके से अक्षुण्ण है। मतलब ये कि उस पर किसी प्रकार का कोई असर नहीं पड़ा है, लेकिन भविष्य में यह संभव नहीं है जैसा कि लेखक मानते हैं। क्यों? इसलिए क्योंकि भारत और अमेरिका के बीच में हालिया जो समझौता हुआ है उस समझौते के केंद्र में अमेरिका की चीन विरुद्ध नीति कार्य कर रही है, क्योंकि अमेरिका वर्तमान में यह चाह रहा है कि चीन के विरुद्ध एक गठबंधन का निर्माण किया जाए, जिसका नाम यहां पर क्या दिया गया है? Coalition of willing. 2003 में इराक के विरुद्ध जो अमेरिका गठबंधन का निर्माण कर रहा था उसका भी नाम क्या था? Coalition of willing. वहीं देखिए कि बेका के बाद भारत ने निष्पक्षता की नीति को अस्वीकार किया है। उसके साथ ही कि भारत जो पहले से महाशक्तियों के साथ एक दूरी बनाकर चलता था, तो महाशक्तियों से दूरी बनाकर चलने वाली एक नीति थी, उस नीति को भी भारत ने अस्वीकार किया है। हाँ, इसमें यह जरूर कहा जा सकता है कि वर्तमान समय में जहां पर कि वैश्विक स्तर पर एक अव्यवस्था व्याप्त है, तो भारत के द्वारा अमेरिका के साथ जो समझौता किया गया है यह एक प्रगतिशील कदम है। लेकिन यह भी तो डर है कि भारत को एक अवसरवादी देश के रूप में ना देखा जाए। तो मतलब यहां पर यह है कि जहां एक स्थिति भारत के पक्ष में जाती है, वहीं पर दूसरी स्थिति भारत के पक्ष में पूर्ण रूप से नहीं जाती है। भारत और अमेरिका के बीच में यह जो समझौता किया गया है, क्या चीन पर उसका प्रभाव पड़ेगा? आइए जरा इसे भी देखते हैं। देखिए, भारत ने वर्षों से खुद को क्वाड से दूर रखा। आखिर इसका क्या कारण था? इसका कारण तो यह था कि भारत यह नहीं चाहता था कि वह रक्षा और सैन्य इन दोनों अर्थों में कॉम्प्रोमाइज करे। वहीं भारत यह भी नहीं चाहता था कि क्वाड के साथ उसकी नजदीकी चीन विरोध के रूप में दर्ज हो। 1988 ईस्वी से भारत ने चीन के साथ टकराव को टाला। यहां तक कि 2017 ईस्वी में डोकलम विवाद के बाद भी भारत ने वुहान और मामल्लपुरम वार्ता में चीन के साथ नए सिरे से संबंधों की संभावना को टटोला। परंतु अब भारत और अमेरिका के बीच में यह जो समझौते हुए हैं, यह जो नए संबंधों की शुरुआत हुई है, वह कहीं ना कहीं चीन केंद्रित है। इतना ही देखिए, भारत ने अब तो क्वाड से संबंधित चिंताओं को भी त्याग दिया है। और अगर क्वाड की रणनीति को देखें तो क्वाड की रणनीति भी कहीं ना कहीं चीन विरोधी है, वह चीन विरोध केंद्रित है। अब मालाबार सैन्य अभ्यास होने जा रहा है और इस मालाबार सैन्य अभ्यास में चारों देश यानी कि अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और भारत, ये संयुक्त रूप से सैन्य अभ्यास में भाग लेंगे। तो अब ये चारों के चारों जो देश जो संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन करेंगे, तो यह कहीं ना कहीं जो विदेशी मामलों के विश्लेषक हैं उनका मामला है कि यह चीन के विरोध पर केंद्रित है। अब देखिए, कुछ लोगों का तो यह कहना है कि बेहतर तो यह होता कि भारत दक्षिण एशिया सहित दूरस्थ पश्चिम एशिया के जो देश हैं उन देशों के साथ संबंधों को अपने स्तर पर नए सिरे से देखता। हां, भारत को यह लगता है कि ज्यादातर पड़ोसी, अगर मैं बांग्लादेश की बात करूं, श्रीलंका की बात करूं, तो ये जो ज्यादातर पड़ोसी देश है उन पर भारत का प्रभाव है। लेकिन अगर गौर से देखा जाए तो अब इन क्षेत्रों पर चीन और अमेरिका का प्रभाव बढ़ता चला जा रहा है। उदाहरण देखिए मालदीव की। मालदीव ने अमेरिका के साथ सैन्य समझौता किया।
और इस सैन्य समझौते का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि मालदीव के क्षेत्र के निकट जो चीन का प्रभाव बढ़ रहा है उस प्रभाव को रोकना। वहीं देखिए, संयुक्त अरब अमीरात और इजराइल के बीच समझौता हुआ और यह समझौता किसने संपन्न कराया? यह संपन्न कराया अमेरिका ने। मतलब अमेरिका का इस समझौते में काफी महत्वपूर्ण योगदान रहा। तो मतलब यहां पर यह है कि संयुक्त अरब अमीरात के साथ भारत के जो संबंध हैं उस संबंध को इजराइल के संदर्भ में चुनौती मिल सकती है। और वहीं हमें यह पता है कि भारत ईरान के साथ अपने संबंधों को संतुलित कर रहा है। आखिर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि ईरान अमेरिका के मध्य कटु संबंध है और भारत की अमेरिका के साथ नजदीकी बढ़ रही है। तो परिणाम स्वरूप चाबहार प्रोजेक्ट पर भारत की भागीदारी से संबंधित स्थिति का अस्पष्ट होना। अब जरा बात करते हैं अफगानिस्तान की। तो अफगानिस्तान में माहौल यह है कि वहां पर शांति स्थापना की प्रक्रिया चल रही है और इस शांति स्थापना की प्रक्रिया में तालिबान अपनी महत्वपूर्ण भूमिका को निभा रहा है। तो इस स्थिति में भारत ने वर्षों की अपनी तालिबान विरोध नीति को त्याग दिया है। इसका क्या कारण है? इसका कारण यह है कि अमेरिका और तालिबान के बीच में समझौते का होना, क्योंकि अमेरिका तालिबान के दो रूप मानता है, एक बैड तालिबान और दूसरा गुड तालिबान। तो अमेरिका गुड तालिबान के साथ वार्ता करने को हमेशा से इच्छुक था और उसी का परिणाम यह निकला कि अमेरिका और तालिबान के बीच में समझौता हुआ। दूसरा, अमेरिका और तालिबान के बीच जो समझौता हुआ तो तालिबान के नेताओं ने इसके लिए पाकिस्तान को धन्यवाद दिया। तो मतलब यहां पर यह है कि तालिबान और पाकिस्तान के बीच नजदीकी बढ़ रही है और अगर तालिबान और पाकिस्तान के बीच ज्यादा नजदीकी बढ़ती है और भारत का नजरिया तालिबान को लेकर अगर वही पुराना वाला रहता है तो परिणाम यह निकलेगा कि पाकिस्तान अफगानिस्तान की भूमि का उपयोग आतंकवादी गतिविधियों में कर सकता है, वह भी भारत के विरुद्ध। वहीं भारत ने अफगानिस्तान में अवसंरचनात्मक प्रोजेक्ट पर बड़े पैमाने पर खर्च किया है। तो इन सारी स्थितियों को देखते हुए भारत का नजरिया वह क्या हो रहा है, तालिबान को लेकर बदल रहा है। अब जरा बात करते हैं शंघाई सहयोग संगठन की। तो 2017 ईस्वी में भारत एससीओ मतलब शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का पूर्ण सदस्य बना। अब यहां पर यह है कि भारत की यह जो सदस्यता है उसे चुनौती मिल सकती है किस स्वरूप में, तो अमेरिका के साथ भारत की जो नजदीकी बढ़ रही है, आखिर वो क्यों? आखिर इसलिए क्योंकि एससीओ का जो प्रमुख सदस्य वह कौन है? रूस और चीन। और एससीओ इसे जो गठित किया गया, इसकी जो स्थापना की गई, वह एक गैर नाटो संगठन के रूप में इसकी स्थापना हुई।
वहीं अगर हम रूस और भारत के संबंधों की बात करें तो देखिए, भारत और रूस के बीच में पिछले 50 वर्षों में ज्यादा सैन्य समझौते एवं सैन्य सहयोग हुआ है, परंतु 2014 के बाद भारत एवं रूस के बीच जो यह मजबूत संबंध था उसमें थोड़ी सी कमी देखी गई। हाँ, यह सच है कि वार्षिक आधार पर या प्रतिवर्ष भारत एवं रूस के जो प्रधान है, मतलब भारत के प्रधानमंत्री और रूस के राष्ट्रपति के बीच नियमित रूप से बैठक होती है, परंतु भारत और अमेरिका के बीच यह हालिया समझौता भारत और रूस के मध्य समझौते को प्रभावित कर सकता है। और अगर हम वर्तमान पर गौर करें तो भारत रूस का रणनीतिक साझेदार नहीं है, क्योंकि रूस एवं चीन के मध्य रणनीतिक साझेदारी काफी मजबूत हुई है। तो भारत की यह कूटनीतिक कुशलता होगी या कूटनीतिक कुशलता का प्रयोग करते हुए भारत रूस के साथ अपने संबंधों को मजबूत करे, ना कि उसे कमजोर करें, क्योंकि मौजूदा वैश्विक अव्यवस्था में अगर भारत एवं रूस के मध्य संबंधों में अगर थोड़ी सी भी कमजोरी आती है तो फिर यह दुर्भाग्यपूर्ण होगा। इस प्रकार इस आलेख के माध्यम से हमने भारत और अमेरिका के बीच हालिया संपन्न टू प्लस टू वार्ता के विभिन्न आयामों पर चर्चा की। देखते हैं आज का प्रश्न। प्रश्न है कि चुशूल घाटी के नजदीक निम्न में से कौन सी झील है? Option A Menmacho, option B Lhamo, option C Nathula, option D Pangong Tso. Comment section में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.